एक बहुत बड़ा फैक्टर उत्तर प्रदेश चुनावों का वो है दलित, और दलित किसकी तरफ जाएंगे, किसको वोट देंगे, ये बहुत अहम है जानना, क्योंकि दलित वोटों की सोशल इंजीनियरिंग मायावती ने की थी ब्राह्मणों के साथ तो सरकार बना ली थी। इस बार दलित किसकी तरफ जा सकते हैं वो आपके सामने रखते हैं। और ऐसा लगता है समीर आंकड़े देखकर कि बीएसपी के साथ दलित वोट अभी भी इंटैक्ट हैं। करीब सैंतालीस फीसदी दलितों का कहना है कि वो अभी भी मायावती को वोट देंगे।
बिल्कुल, लेकिन बीएसपी के बाद किस पार्टी का पलड़ा भारी है दलित वोट बैंक के लिहाज से अगर बात की जाए तो वो है भगवा पार्टी बीजेपी। सैंतीस फीसदी जो वोट हैं दलितों के वो बीजेपी के खाते में जाते हुए नजर आ रहे हैं और समाजवादी पार्टी के खाते में ग्यारह फीसदी, यानी बीएसपी के वोट क्या बीजेपी में भी ट्रांसफर हो रहे हैं, यह है अहम सवाल। दो दशमलव सात फीसदी congress के खाते में और अदर्स के खाते में तकरीबन दो फीसदी।
लेकिन ये डेटा बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है जब इसको हम दो वर्गों में बांटें, जाटव और नॉन जाटव। जाटव जो कि बीएसपी का कोर वोटर रहा है उसकी सबसे पहले बात कर लेते हैं।
बिल्कुल
जाटव किसको वोट देंगे सबसे ज्यादा, वो किस पर भरोसा जता रहे हैं, तो वो तो एविडेंट है क्योंकि दलितों ने कहा कि सबसे ज्यादा बीएसपी को वोट देंगे, तो उनहत्तर फीसदी कह रहे हैं कि वो मायावती के साथ जाएंगे। बीएसपी को उनहत्तर फीसदी जाटव वोट देंगे, जिनकी दलित वोटों में बारह से दलित वोट अगर इक्कीस से तेईस फीसदी है तो उसमें करीब आधे की हिस्सेदारी उनकी आ जाती है।
बिल्कुल, और जाटव वोट बैंक अभी भी इंटैक्ट नजर आ रहा है मायावती की पार्टी के साथ। और देखिए जितने भी opinion poll हुए हैं उसमें दलित वोट बैंक जो है वो इस बात को साफ करता हुआ नजर आ रहा है कि देखिए मायावती ने दलितों के लिए बहुत काम किए हैं, लेकिन मायावती की सक्रियता की कमी मुझे लगता है एक बहुत बड़ी वजह बनती हुई नजर आ रही है। चौदह फीसदी जाटव जो वोट बैंक है वो बीजेपी के साथ और समाजवादी पार्टी के साथ, आठ फीसदी congress के खाते में, पांच फीसदी।
देखिए अगर बीस बीस से इक्कीस फीसदी वोटर हैं दलितों के, तो मतलब पांच में से एक दलित मतदाता यूपी में, बहुत बड़ी संख्या है।
अब गैर जाटव वोट बैंक का जिक्र कर लेते हैं। बिल्कुल
अब गैर जाटों की बात करें जो आठ से दस फीसदी आते हैं, उसमें अब यह आंकड़ा बिल्कुल पलट जाता है। बीएसपी से यह चंक आ जाता है बीजेपी की तरफ, और बीजेपी गैर जाटव वोटों में सबसे बड़ी हिस्सेदारी पा सकती है, यह opinion poll बताता है। चालीस फीसदी नॉन जाटव बीजेपी को वोट दे सकते हैं, जबकि बीएसपी यहां तीसरे नंबर पर आ रही है।
बिल्कुल, ये बड़ा उलटफेर देखने को मिल रहा है। अगर गैर जाटव वोट बैंक का हम जिक्र करते हैं जिसकी हिस्सेदारी आठ से दस फीसदी मानी जाती है, बीएसपी के खाते में सिर्फ तेईस फीसदी, लेकिन बीजेपी के खाते में चालीस फीसदी और समाजवादी पार्टी के खाते में पच्चीस फीसदी गैर जाटव वोट जाते हुए नजर आ रहे हैं।
आप सभी लोगों का स्वागत है, लेकिन RASHID ALVI जी आपके पास आऊंगा सबसे पहले। देखिए आप congress के नेता हैं और congress का opinion poll तो बड़ा गड़बड़ है। आपकी पार्टी ने चालीस फीसदी महिलाओं को टिकट दिया, प्रियंका गांधी बहुत मेहनत कर रही हैं, उन सब के बावजूद अगर महिलाओं की बात कर लें तो opinion poll बताता है कि सबसे ज्यादा महिलाएं भरोसा करती है बीजेपी पर, और उसका एक बहुत बड़ा कारण धरती पर वो सेफ्टी, वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी हो है जो महिलाओं को लगता है कि इस सरकार में उनके पास है। कहां है congress पार्टी लड़ाई में? congress नेता या congress पार्टी अपने आप को इस लड़ाई में कहां मान रही है?
देखिए, मैं कहूंगा देश में पांच विधानसभाओं का चुनाव हो रहा है। पंजाब में है, मणिपुर में है, गोवा में है, उत्तराखंड के अंदर है और यूपी में है। यूपी में हम कमजोर हैं, आपकी बात से सहमत, लेकिन हम कमजोर क्यों? हम कमजोर इसलिए हैं कि हम किसी एक बिरादरी की बात नहीं करते, हम सारे समाज की बात करते भारतीय निश्चित तौर से मानता हूं, भारतीय जनता पार्टी नफरत की राजनीति करती है, कम्युनल राजनीति करती है और कुछ लोग बिरादरी की राजनीति करते हैं।
अच्छा, आप मानते हैं कि आप कमजोर हैं, आप मान रहे हैं इस बात को?
congress पार्टी ना बिरादरी की करती है,
RASHID ALVI साहब, अगर मैं सीधा सवाल आपसे पूछूं, क्या congress उत्तर प्रदेश में पूरा दमखम लगाकर इसलिए लड़ रही है ताकि सवर्ण वोट बैंक में बीजेपी के कटौती की जा सके और अगर जरूरत पड़े तो आने वाले वक्त में समाजवादी पार्टी की मदद की जा सके?
ना हिंदू मुसलमान की। लेकिन ये निश्चित है कि देखिए, मैं कहूंगा congress पार्टी हमेशा सेकुलर राजनीतिक दलों के साथ रहती है पूरे देश के अंदर।
हम्म
हम भारतीय जनता पार्टी को बाहर का रास्ता दिखाना चाहते हैं। बीजेपी ने देश को तबाह कर दिया, उत्तर प्रदेश को तबाह कर दिया, और ये सवाल हिंदू मुसलमान का हरगिज नहीं है।
हम्म
उत्तर प्रदेश में कोई गांव ऐसा नहीं है जहां पे कोविड के अंदर लोग मरे ना। गंगा यमुना के अंदर लाशें बहती थी, ऑक्सीजन नहीं थी, अस्पतालों में जगह नहीं थी।
लेकिन RASHID ALVI साहब, उसका असर opinion poll में क्यों नहीं दिखता, लोगों की राय में क्यों नहीं दिखता?
देखिए, opinion poll पे मैं आपकी कोई टिप्पणी इसलिए नहीं करना चाहता, मैं जानता हूं बहुत सारे opinion poll.
नहीं, आप तो मानते हैं ना कि आप कमजोर हैं, तो कोई तो मजबूत होगा यूपी में।
देखिए, मैं opinion poll पे कोई टिप्पणी इसलिए नहीं करूंगा, मेरे अजीज दोस्त, बहुत बार मैं आपके चैनल को नहीं कह रहा हूं, लेकिन जो opinion poll करते हैं वो हमेशा सही नहीं करते। बंगाल के अंदर क्या हुआ था, यूपी के अंदर क्या हुआ था, आपने opinion poll देखा था, बिल्कुल उल्टा हुआ है।
हम्म ठीक है,
तो उत्तर प्रदेश के अंदर ज्यादातर opinion poll बीजेपी की सरकार के साथ है, हरगिज नहीं है।
हम्म
यूपी के अंदर बीजेपी आ ही नहीं सकती।
ठीक है RASHID ALVI.
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ tv9 bharatvarsh पर।